आज सुबह का नाश्ता बहुत ही crispy और टेस्टी बनाया था, जो कि सिर्फ 10 मिनट में बनकर तैयार हो गया था। तो रात को ही थोड़े से मैंने ये साबुत मूंग, हरे मूंग की दाल और चावल को भिगो कर रख दिया था। 6 से 8 घंटा चाहिए इसे अच्छी तरह भिगोने के लिए। और उसके बाद ये आप crispy सा टेस्टी सा नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। बच्चों के पसंद का भी बना सकते हैं और अपने पसंद का हेल्दी नाश्ता भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो कैसे बनाया था मैंने ये नाश्ता, चलिए देखते हैं। आज इसी की रेसिपी आप लोग के साथ में शेयर करूंगी। और साथ में बनाएंगे हम चना दाल की चटनी। चना दाल से ये जो चटनी बनेगी बहुत ही तीखी और चटपटी बनेगी। अगर अभी तक ट्राई नहीं किया है तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस था। तो चलिए देखते हैं रेसिपी। तो यहाँ हरे मूंग की दाल लिया था मैंने 2 कप जितना, और एक मुट्ठी जितना मैंने इसमें चावल डाल दिया था। चावल आप चाहे कोई भी डाल सकते हैं, इसे crispy और थोड़ा सा क्रंची बनाने के लिए। तो रात भर सोक कर दिया था क्योंकि मैंने इसे सुबह बनाना था। अगर आपको दोपहर में बनाना है तो आप मॉर्निंग में डाल सकते हैं। 6 से 7 घंटा चाहिए इसे सोक होने के लिए। साथ ही डाल दिया है अदरक, हरी मिर्ची और साबुत जीरा। और इसे अच्छी तरह से देखिए इस तरह से आपको पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल इसमें कोई साबुत दाल नहीं रहना चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे इसमें स्टफिंग के लिए प्याज को छोटे-छोटे स्लाइस में काट लेंगे टुकड़ों में, और उसके बाद यहाँ पे गाजर को मैं यहाँ पे ग्रेट कर लूँगी। तो इस तरह से आप ये बस इतनी ही तैयारी करनी है। उसके बाद आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं या फिर कॉर्न डाल सकते हैं, जो भी आप पसंद करते हैं। इसके स्टफिंग में आप डाल सकते हैं।
पनीर लिया हुआ है जो मैं इसकी स्टफिंग के लिए इस्तेमाल करूंगी।
तो यहाँ मैंने प्याज, गाजर, थोड़े से धनिया के पत्ते और पनीर।
और चटनी के लिए यहाँ पे लिया है कड़ी पत्ता, इमली, लहसुन, अदरक, साबुत लाल मिर्ची, हरी मिर्ची, चना दाल, नारियल का भूरा और हींग। तो कौन सी चीज़ें कैसे डालना है वो देख लीजिए। तो यहाँ सबसे पहले 2-3 चम्मच जितना सरसों का ऑयल ले लीजिए, अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए, उसमें हींग डाल दीजिए। उसके बाद लहसुन, अदरक, थोड़े से हरी मिर्ची, एक लाल मिर्ची डाला है, ज़्यादा लाल मिर्ची मैं नहीं डाल रही हूँ, पर हरी मिर्ची और लाल मिर्ची दोनों डालिएगा, दोनों का स्वाद अलग-अलग आता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। उसके बाद चना का दाल डाल दीजिए और चने के दाल को अच्छे से भून लीजिए, थोड़ा सा लाल होने तक आपको इसे यहाँ पकाना है। पिंच ऑफ हल्दी डाल दीजिए, स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और जब दाल अच्छे से देखिए यहाँ पे भुन जाएगा, कुछ इस तरह से सुनहरा गोल्डन हो जाएगा, तो बस फ्लेम को आपको बंद कर देना है। और उसके बाद जब दाल अच्छे से ठंडी हो जाएगी तो उसमें थोड़े से इमली और हम नारियल का भूरा इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से पीस कर बिल्कुल चटनी की तरह पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये जब ठंडा हो जाएगा तो मैंने इसे मिक्सी जार में डाल दिया था और अब हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो पानी अंदाज से डालिएगा, देखिए कुछ इतना गाढ़ा होना चाहिए, ज़्यादा रनी मत बनाइएगा। तो ऑलमोस्ट ये चटनी बन के तैयार है, क्योंकि अभी हमें इसमें एक तड़का भी लगाना है। तो पैन चढ़ा देते हैं। पैन में अब हम डालते हैं, यहाँ पे देखिए हाफ टी स्पून जितना राई, जीरा और उड़द की दाल ले लीजिए। दो तीन टुकड़ा कर दिया था, एक ही सूखी मिर्ची थी उसे यहाँ डाल दिया है और कुछ करी के पत्ते को यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब इसे अच्छे से चटक जाने दीजिए और ये जब ये दाल अच्छे से भुन जाएगा तो अब हम इसे चटनी के ऊपर डाल देंगे। इससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो ये चटनी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप इसे एक बार तो बनाना बनता है, मेरे कहने पे ट्राई करके देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा।
तो मैंने दाल में नमक नहीं डाला था क्योंकि अगर आप पहले से डाल देंगे तो ये पानी छोड़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो जब आपको बनाना है तभी आप इसमें नमक डालिएगा। तो देखिए कुछ इतना ही गाढ़ा होना चाहिए। उसके बाद तावा को अच्छे से गर्म कर लीजिए, हल्का सा ऑयल लगा के उसे सीजन कर दीजिए और उसके बाद एक लीड डालिए और एक ही डायरेक्शन में आपको इसे रोटेट करना है, जैसे हम dosa बनाते हैं। उसके बाद इसके ऊपर घी डाल दीजिए। घी डालने से ये थोड़ा सा crispy बनेगा और इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा। उसके बाद मैंने इसे पलट के दोनों साइड से हल्का सा सेक लिया था। अब इस कटे हुए बारीक कटे हुए जो प्याज थे वो डाल दीजिए, गाजर डाल दीजिए, पनीर डाल दीजिए। उसके बाद इसके ऊपर चाट मसाला डाल दीजिए और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दीजिए इसे तीखा और चटपटा बनाने के लिए। और बस आपका ये टेस्टी सा नाश्ता ये हेल्दी सा बनकर तैयार है। अब बच्चों के पसंद के हिसाब से भी हम बना लेते हैं। तो बच तो dosa को स्प्रेड कर दीजिए, थोड़ा सा घी डाल दीजिए इसमें क्रंच लाने के लिए। उसके बाद यहाँ लगा दीजिए शेजवान चटनी। उसके बाद आपके पास जो भी चीज़ है वो डाल दीजिए। मेरे पास स्लाइस में था तो उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके मैंने इस तरह से सजा दिया है। फिर उसके ऊपर से मैंने कैरेट और प्याज डाल दिया है। अगर कॉर्न है तो आप कॉर्न भी डालिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। उसके बाद यहाँ पे ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स यहाँ डाल दीजिए और उसे इस तरह से आप ट्रायंगल शेप में भी बना सकते हैं। तो राउंड बनाइए या इस तरह से ट्रायंगल में बनाइए, जैसे मर्जी आप इसे शेप दे दीजिए। देखने में डिफरेंट लगेगा पर खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा और बच्चों को भी ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा।
डिफरेंट
तो अगर रेसिपी पसंद आई है तो लाइक they दीजिएगा, चैनल पे अभी आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ये दोनों नाश्ता आप ज़रूर बनाइएगा मॉर्निंग के लिए। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बच्चों के पसंद का भी है।
तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। ऐसी ही टेस्टी और इजी सी रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहूँगी और आपको मिलती रहेगी। आप बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप रखिए अपना बहुत सारा ख्याल।